नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आज का हमारा ये जो टॉपिक है आप सभी के लिए बेहद ही खास है। 40 की कमर देखते ही देखते हो जाएगी 32 की। जी हाँ, बस गर्म पानी में मिलाकर पीना है कोई औषधि जिसे हम आज आपको बताने वाले हैं। देखा जाए तो आज के समय में हर कोई अपने बढ़ते वजन को लेकर परेशान है और इसे लेकर बहुत से लोग सारा वक्त परेशान रहते हैं और कई बार अपने बढ़े हुए वजन को कम करने के लिए काफ़ी पैसा खर्च करते हैं, मगर फिर भी कोई खास नतीजा नहीं निकलता है। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि आपको ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आज हम आपको यह बताने जा रहे हैं कि किस तरह से बड़ी ही आसानी से आप अपनी चौड़ी हो चुकी कमर यानी कि बढ़ा हुआ मोटापा कम कर सकते हैं, जिसके बाद आपकी 40 इंच वाली कमर एक बार फिर से 32 की हो जाएगी। बता दें कि ऐसा करने के लिए आपको कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बस घर में ही मौजूद कुछ सामान्य सी चीज़ों का इस्तेमाल कर बढ़ी हुई चर्बी को घटा लेना है आपको। इसके लिए सबसे पहले आप नींबू के छिलकों के काढ़े के साथ एक चम्मच अदरक का रस पीजिए। जी हाँ, जो बहुत ही चमत्कारी असर दिखाता है और आपकी पेट और कमर की चर्बी को बहुत ही कम समय में कम कर देता है। इसका कैसे इस्तेमाल करना है और कब और कितनी मात्रा में करना है, इसके बारे में हम आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको बता दें कि आपको चार या पाँच नींबू के रस निकाल करके उसके बचे हुए छिलके को करीब एक लीटर पानी जिसे गर्म कर लीजिए उसमें डालकर उबाल लेना है और बाद में उस छिलके को बाहर निकाल देना है। इसके बाद उस घोल में एक चम्मच अदरक का रस भी मिला लेना है और सभी को अच्छे से मिलाकर एक नया मिश्रण बना लेना है। इस तरह से आपका घोल तैयार हो जाता है। अब इसके बाद सबसे ज़रूरी ये है कि इसका सेवन कैसे और कब करना है, ताकि यह पूरी तरह से अपना असर दिखा सके आप सभी के लिए। आपको बता दें कि इसे आप उसी वक्त पिएंगे जब आपका पेट खाली रहे। जी हाँ, आपको खाली पेट इस मिश्रण को आधा गिलास पीना है और उसके करीब एक घंटे तक कुछ भी नहीं खाना है। जी हाँ, ये ध्यान रखें, यानी कि इसको पीने से पहले और पीने के बाद एक से डेढ़ घंटे तक आप न कुछ खाएं ना ही पिएं। इसी तरह से आपको आधा ग्लास रात में भी खाली पेट पीना है और इसे पीने के करीब एक घंटे बाद ही कुछ भी खाना है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि जब भी इस मिश्रण को पीजिए हमेशा गर्म करके। कुछ दिनों तक लगातार इसी तरह इस मिश्रण का सेवन करते रहने से आपका मोटापा चंद दिनों में ही खत्म हो जाएगा और आप एक बार फिर से सामान्य ज़िंदगी में लौट आएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।